आज इस मंच से ये हजारों हजारों लोगों के सामने कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया जी और राहुल बाबा को पूछना चाहता हूं कि आपने ये 55 साल में मेरे झारखंड के लिए क्या किया, इसका जरा हिसाब किताब लेकर आइए तो मालूम पड़ेगा। मांगना चाहिए नहीं मांगना चाहिए हिसाब? जोर से बोलो, मांगना चाहिए नहीं मांगना चाहिए? ये पेवेलियन में बैठे वो बोले मांगना चाहिए नहीं मांगना चाहिए भाई? तो ये कांग्रेस वाले प्रचार में आए, जामुमो वाले आए, तो मांगोगे क्या? जोर से बोलो, मांगोगे? अरे वो नहीं देंगे जवाब, मैं दे देता हूं आपको जवाब। इन्होंने कुछ नहीं करा भैया, सुन लो, ये सोनिया मनमोहन की सरकार थी, 5 साल चली, 5 साल में उन्होंने झारखंड को 55,253 करोड़ रुपया दिया, 55,253। आपने मोदी जी की सरकार बनाई, रघुवर दास की सरकार बनाई, 5 साल में 55,000 के सामने भारतीय जनता पार्टी ने 3,08,487 करोड़ रुपया झारखंड के विकास के लिए दिया। और ये विकास की बात करते हैं मित्रों, ये झारखंड की जनता को गुमराह कर। मैंने अभी हेमंत जी का भाषण सुना, राहुल बाबा का भी भाषण सुना, अजीबो गरीब बात करते हैं, कहते हैं झारखंड वालों का कश्मीर से क्या लेना देना है। मुझे बताओ भाई, झारखंड की जनता बताए, कश्मीर भारत का हिस्सा बने आप चाहते हो या नहीं चाहते हो? पीछे माताएं बहनें बताए, चाहते हैं या नहीं चाहते? अरे आपने 14 में से 12 सीटें दी, मोदी जी को प्रधानमंत्री बनाया, पहले ही सत्र में धारा 370 और 35 को उखाड़ कर फेंक दिया। और मित्रों, आज हमारा कश्मीर भारत माता का मुकुटमणि बनकर पूरे विश्व के सामने गौरव के साथ खड़ा है। कश्मीर के अंदर आज भारत का तिरंगा फहराने का काम देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने किया। मुझे बताओ भाई, ये rahul gandhi कहते हैं झारखंड वालों का कश्मीर से क्या लेन देन? अरे राहुल बाबा, आपको देश का इतिहास मालूम नहीं है। कश्मीर बचाने के लिए सबसे ज्यादा शहादत मेरे झारखंड के युवाओं ने दी है, झारखंड के युवाओं ने। सेना के अंदर झारखंड के युवा, सीआरपीएफ के अंदर झारखंड के युवा, ये कश्मीर के लिए बर्फीली पहाड़ियों पर अपना लहू बहा है। राहुल बाबा, आपको मालूम नहीं। मित्रों, ये कहते हैं।